घमंड किस बात का? आज मिट्टी के ऊपर हैं तो कल मिट्टी के नीचे होंगे, तो घमंड किस बात का? आज मिट्टी के ऊपर हैं तो कल मिट्टी के नीचे होंगे, तो घमंड किस बात का? इंसान को चार चीजों पर ना जीवन में रत्ती भर घमंड नहीं करना चाहिए। जीवन में चार चीजों पर इंसान को रत्ती भर घमंड नहीं करना चाहिए। पहला तो होता है खुद का सेहत, स्वास्थ्य, हेल्थ। दूसरा होता है स्वयं का ज्ञान, तीसरा संतान और चौथा होता है संपत्ति। इन चार चीजों पर कभी भी रत्ती भर घमंड नहीं करना चाहिए। स्वास्थ्य, स्वयं का ज्ञान, संतान और संपत्ति, इन चार चीजों पर भूल कर भी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे प्रकृति का, नेचर का उपहास होता है, निंदा होता है, मजाक होता है। क्योंकि जैसे इन चार चीजों पर घमंड शुरू होता है, कोई इतराता है, तो वहां से समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। जहां घमंड शुरू हुआ इन चार चीजों पर, वहां विनाश शुरू हो जाता है। यह प्रकृति का नियम है। इसीलिए इन चार चीजों पर भूलकर भी घमंड नहीं करना चाहिए, इतराना नहीं चाहिए, क्योंकि यह प्रकृति का अनमोल उपहार है। इसके साथ सदुपयोग होना चाहिए, न कि इस पर घमंड और इतराना। हम सब मिट्टी के खुराक हैं, आज मिट्टी के ऊपर हैं तो कल मिट्टी के नीचे होंगे, तो घमंड किस बात का? जहां घमंड शुरू होता है वहां से समस्याएं और विनाश दोनों शुरू होता है। तो कृपया करके जीवन में कभी भी इन चार चीजों पर रत्ती भर घमंड नहीं करना चाहिए किसी भी इंसान को। पहला है उसका सेहत, दूसरा है उसका ज्ञान, तीसरा है उसकी संतान और चौथा है उसकी संपत्ति। आशा करता हूँ कि आप लोग भी इन चार चीजों पर जीवन में भूल कर रत्ती भर घमंड नहीं करेंगे, नहीं तो प्रकृति का अपमान होता है, अपरकृत विनाश करना शुरू करता है, समस्याएं पैदा करना शुरू करता है। इसलिए इन चार चीजों पर रत्ती भर घमंड न करें। थैंक्स. जय हिंद, वंदे मातरम।